आज के इस वीडियो में आपको B H E L BHEL recruitment 2022 की तरफ से एक न्यू वैकेंसी अनाउंस की गई है, जिसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। इसमें डिप्लोमा, बीटेक और आईटीआई तीनों वाले अप्लाई कर सकते हैं। सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और इंस्ट्रूमेंटेशन ब्रांच है। ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के अंत तक जरूर देखिए। लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिनसे कि टेक्निकल फील्ड की सभी वैकेंसी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। फिफ्टी परसेंट ऐसे कैंडिडेट हैं जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो तो देखते हैं लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो उन लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जरूर से सब्सक्राइब कीजिए, आप हमको भी सपोर्ट कीजिए, हम भी आपके लिए अच्छी अच्छी जॉब और वैकेंसी लाते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। Bharat heavy electricals limited B H E L BHEL की तरफ से ये न्यू रिक्रूटमेंट अनाउंस की गई है वैकेंसी, जो कि अप्रेंटिस वालों के लिए है। इसमें आपको सभी ब्रांच के लिए लगभग लगभग मिल जाएगा, electrical, mechanical, electronics, instrumentation and control, civil, computer application और modern office management and secretarial practice. ये जो वैकेंसी है आपको अप्रेंटिस वालों के लिए मिलेगी, जिनमें कि आपको डिप्लोमा और बीटेक और आईटीआई तीनों वालों के लिए अनाउंस की गई है। टेक्नीशियन, ग्रेजुएट, अप्रेंटिस तीनों वालों के लिए। अगर आप लोग ये सभी ब्रांच से बी बीटेक किए हैं और डिप्लोमा किए हैं तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर एसेंशियल रिक्वायरमेंट में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, अभ्यर्थी की आयु दिनांक एक चार दो हज़ार बाईस को आपका अठारह से सत्ताईस ईयर के बीच में होना चाहिए। और यहाँ पर अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद, all India council for technical education, A I C T से आपका अप्रूव्ड कॉलेज या इंस्टीट्यूट है, जिनसे अगर आप लोग बी बीटेक या डिप्लोमा किए हैं थ्री ईयर का या फोर ईयर का, तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। आपका जो डिप्लोमा और बीटेक में मार्क है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, मिनिमम जो मार्क है वो सामान्य अनरिजर्व कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के लिए सिक्सटी परसेंट या इससे अधिक होना चाहिए और एससी एसटी कैटेगरी के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट या इससे अधिक होना चाहिए। अगर आप कहीं भी अप्रेंटिसशिप कहीं पर भी एक बार कर लिए हैं तो आप लोग फ्यूचर में कभी भी अप्रेंटिसशिप के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। आप अपने लाइफ टाइम में एक ही बार अप्रेंटिस कर सकते हैं। अब जो भी कैंडिडेट इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में एक चीज़ और मेंशन किया गया है, जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो दो हज़ार उन्नीस के पहले या उससे दो हज़ार उन्नीस या उससे पहले आप लोग अगर पास आउट हैं तो वो लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। अगर आप लोग दो हज़ार उन्नीस में पास आउट हैं या उसके बाद पास आउट हैं तो आप लोग एलिजिबल होंगे। उन्नीस से पहले अठारह वाले में जो पास किए हैं डिप्लोमा बीटेक, वो इसमें एलिजिबल नहीं होंगे। उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं आयु में छूट, आवेदन करने में ऊपरी सीमा में आपको छूट दिया जाएगा, जो कि आपको S C, S T, O B C और दिव्यांग कैटेगरी के लिए आपको मिलेगा। आरक्षण की बात करें तो आपको ऑल इंडिया लेवल पर जो रिजर्वेशन मिलता है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। अलग अलग कैटेगरी में जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी में आपको रिजर्वेशन मिल जाएगा। चयन प्रक्रिया, सिलेक्शन प्रोसेस जो है इसका आपका डिप्लोमा और बीटेक में जो भी मार्क आया है उसी के आधार पर आपका होगा, मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। तो आपका इसमें कोई भी एग्जाम्स नहीं होने वाला है। इसमें एप्लीकेशन फ़ी भी कोई भी रिक्वायर्ड नहीं है। आप लोग जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं एलिजिबल होते हैं ज़रूर से इसमें अप्लाई कीजिएगा।
इसमें जो इसका मेरिट लिस्ट जारी करेगा ये इस वेबसाइट पर जारी करेगा, जो कि इसका ऑफिशियल जे एच एस झांसी का भेल का ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी पर ये रिजल्ट जारी करेगा। अन्य किसी प्रकार के सूचना के माध्यम का प्रयोग नहीं किया जाएगा। तो आप लोग इसके वेबसाइट पर चेक करते रहिएगा, जब रिजल्ट डिक्लेयर करेगा तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद इसमें और भी जो जनरल इन्फॉर्मेशन दिया गया है जिसको कि आप लोग पढ़ सकते हैं। उसके बाद मैं आप लोग को बता दूं कि इसको कैसे अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको जो नेट्स पोर्टल है डिप्लोमा बीटेक वाले, वहाँ पर जाकर के रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। नेट्स पोर्टल का आपका इनरोलमेंट ज़रूरी है, उसका छाया प्रति जो आपका फोटोग्राफ्स जो आपका रजिस्ट्रेशन करते टाइम जो इनरोलमेंट नंबर प्रिंट होता है उसको आप लोग रख लीजिएगा। स्टेप टू में आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, जे एच एस एस भेल के वेबसाइट पे। यहाँ पर मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जैसे उस पर क्लिक कीजिएगा तो आप लोग यहाँ पर आ जाओगे। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी के थ्रू आप लोग इसको अप्लाई कर पाओ। यहाँ पर जैसे ही आइएगा तो आपको ऊपर में ही आईटीआई वाले अगर हैं तो आईटीआई वालों के लिए अप्लाई करने का लिंक यहाँ पर दिया गया है। अगर आप लोग डिप्लोमा बीटेक वाले हैं तो डिप्लोमा बीटेक के लिए यहाँ पर दिया गया है। आप लोग इस पर क्लिक कीजिएगा, अप्लाई करने के लिए यहाँ क्लिक करें तो यहाँ पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने में न्यू विंडो ओपन होकर के आएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये इसका रिक्रूटमेंट पोर्टल है, जो यहाँ पर आप लोग अप्लाई करना होगा, इसी के वेबसाइट से अप्लाई कर सकते हैं। करंट ओपनिंग में यहाँ पर आपको टेक्नीशियन या ग्रेजुएट अप्रेंटिस का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने में न्यू इंटरफेस ओपन होगा, जो कि कुछ इस तरह से होगा। यहाँ पर डेट देख सकते हैं, तीन मार्च दो हज़ार बाईस से इसको अप्लाई कर सकते हैं और लास्ट डेट जो है अप्लाई करने का उन्नीस मार्च दो हज़ार बाईस है। तो यहाँ पर आप लोगों को नीचे में ऑप्शन दिखेगा click here for new registration का, तो आप लोग पहले रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, उसके बाद आप लोग लॉगिन करके इस फॉर्म को कम्प्लीटली फिल कर सकते हैं। अब मैं आप लोग को इसका जो ऑफिशियल पीडीएफ है ये अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, वहाँ पर आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और आईटीआई वाले जो भी कैंडिडेट हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिप्लोमा बीटेक और आईटीआई वालों के लिए अलग-अलग लिंक दे दूंगा, उस पर क्लिक करके आप लोग इसको अप्लाई कर पाओगे। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो मेरिट लिस्ट जब जारी करेगा तो आप लोग उसमें देख लीजिएगा। उनके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए ये सारे डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, लिस्ट वाइज करके दिया गया है। ये सभी डॉक्यूमेंट आप लोग रेडी करके रख सकते हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को जरूर से एक लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर से कर दीजिएगा।